नमस्कार, मैं कृति धीर हापुड़ हलचल के साथ। देश में कोरोना का प्रकोप अपनी चरम सीमा पर है, पर आज भी हमारे देश का एक तबका ऐसा है जो इस मुसीबत से परे अपनी ही परेशानियों से जूझ रहा है। यह तबका है हमारे देश का गरीब तबका, जो कि शहर और गांव के कुछ कोनों में बसा हुआ है। देखा जाए तो यह लोग आज भी अपनी रोज़मर्रा की ज़रूरतों में फंसे हुए हैं। ये ख्याल मन में आते ही हापुड़ हलचल ने फैसला किया कि हापुड़ जिले के गांवों और पिछड़े इलाकों में जाकर आम जनता के मन की बात और सरकारी कामकाज का जायजा लिया जाएगा।
पिछले चार महीने से कोरोना की स्थिति चल रही है और आप सभी लोग कोरोना को देखते देखते पक गए होंगे, मगर हापुड़ हलचल आपके लिए आज जमीनी हकीकत लेकर आया है जो कि गांव से है। अभी हम मौजूद हैं श्यामपुर गांव में, जहां की स्थिति आप सभी को दिखाने के लिए आया है हापुड़ हलचल। तो यहां पर मौजूद हैं जिला पंचायत सदस्य पति लल्लू सिंह जी और पूर्व जिला पंचायत सदस्य भी मौजूद हैं, ग्राम प्रधान भी मौजूद हैं। तो लल्लू सिंह जी, मैं आपसे इस जमीनी हकीकत के बारे में जानना चाहूंगा जो इस वक्त गांव में चल रही है, क्या क्या विकास कार्य चल रहा है?
जी, हम हमारे जिला पंचायत की तरफ से गांवों के लिए काली रोड, सीसी रोड, खरंजे, ये ये कार्य प्रमुखता पर हैं। एक से दूसरे गांव को जोड़ना हमारी प्राथमिकता है और जो भी नाले वगैरह जो भी है हमारी प्राथमिकता उसे हम बेखूबी निभा रहे हैं। मेरे करीब सत्रह गांव पड़ते हैं, सत्रह गांवों में मैंने करीब करीब सभी में काम कराया है। मेरा बजट अब लो आठ करोड़ रुपए का है और मैंने बखूबी उसे जो अपनी पूरी निष्ठा से निभाया है। जोगीपुरा में चार काम कराए हैं, दादरी में चार काम कराए हैं, धनोरा में चार काम कराए हैं, दोमी में तीन काम कराए हैं, श्यामपुर में आठ काम कराए हैं, जरोठी में कुछ सीसी रोड, कुछ खरंजे, चार काम जरोठी कराए हैं, मलकपुर कराए हैं, श्यामपुर में आठ आठ काम हो गए। सभी इसी तरह से जो है खड़खड़ी है, खड़खड़ी में पाँच पाँच काम कराए हैं, सभी का काम मैंने निष्ठा से कराया है।
वजीलपुर में भी काम दिया था।
बजीलपुर में काम दिया था, एक गांव ऐसा बचा है जो बली बजीलपुर में मेरा काम किसानों ने नहीं कराया, लेकिन वहाँ भी मेरे प्रस्तावित काम थे चार, और आगे की योजना में मेरे दो करोड़ के कार्य और गए हुए हैं और बाकी पे अभी जो ये प्रस्ताव है मेरे डेढ़ करोड़ के कार्य हैं, इन पर अभी मेरा कार्य चल रहा है।
झीलपुर में किसानों ने किस वजह से कार्य नहीं कराया?
वही दरअसल किसानों की रास्ते की लड़ाई रहती है, ज़मीन मेरी ना चली जाए, ज़मीन मेरी ना चली जाए, उसी वजह से हमने नाप भी कराई, लेकिन किसान जो है संतुष्ट नहीं हो पाए, उन्होंने हमें रास्ता रास्ता नहीं दिया खरंजा लगाने के लिए, ये हमारी मजबूरी हो गई वहाँ पे।
गांव प्रधान ने मुख्य रूप से पांच योजनाओं पर बात की है। पहली, स्वच्छ भारत मिशन के तहत शौचालय बनवाना। दूसरी, प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के तहत सीमेंटेड सड़कें बनवाना। तीसरी, किसान सम्मान योजना के तहत किसानों की मदद करना। चौथी, उज्ज्वला योजना के तहत गैस सिलेंडर मुहैया कराना। और पांचवी, आवास योजना के तहत लोगों को घर मुहैया कराना। ग्राम प्रधान के मुताबिक पंचायत ने स्वच्छ भारत योजना के तहत डेढ़ सौ शौचालय बनवाए हैं।
नू कह दे भैया लैटिंग भी हमारे ऐसी है लैटिंग है ही ना हमारे। लैटिंग भी आ, ना नीचे पड़ गया बनाई तो है उसमें कुछ भी ना।
शौचालय भी नहीं बना आपका?
सड़क बन गया उसमें तो हो गए भैया पैसे है ना अपने पास तो हम कहाँ से उभेल लेवे? जाके देख लो क्या हाल है।
कोई नहीं देता जी लैटरिन भी नहीं बनी लैटरिन भरी पड़ी है कति खड्डे वाली पहली बनी। और आपको सबकी लैटरिन बनी पर हमारी नहीं बनाई।
शौचालय भी नहीं मिला आपको?
उनका कहना है कि बस गांव श्यामपुर की मेन सड़क टूटी हुई है और अन्य दो से तीन प्रोजेक्ट प्रस्तावित हैं। इसके अलावा प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के तहत सभी सड़कों का काम पूरा हो चुका है।
हैं।
प्रधान जी तो विकास कार्यों की यहाँ पर बहुत ज्यादा तारीफ कर रहे हैं, आप नालियों की बोल रहे हैं कि नाली नहीं बन रही है।
कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं करते कुछ भी नहीं करते घर
नालियां, नालियों को बात कर रहे हैं आप, जैसे कि
पानी निकलने को कहीं भी रास्ता नहीं है वहाँ से वहाँ तक सारे सड़कों पे पानी भरा रहता है।
हमारे तो खरंजे पर पानी भरा है, गारा हुई पड़ी है। रास्ता ना छोटे छोटे बच्चे हैं हमारे तो गिर भी जा।
किसान सम्मान योजना के तहत किसानों को फायदा पहुंचाया जा रहा है और अब केवल 10 प्रतिशत किसान ऐसे बचे हैं जिनका या तो खाता नहीं है या किसी अन्य वजह से उन तक पैसा नहीं पहुंच पा रहा है।
किसान सम्मान योजना जो है उसमें कितने परसेंट किसानों को लाभ मिला है?
उसमें उसमें भी जो है कम से कम भी दस परसेंट किसान ऐसे रह रहे हैं जिनको अभी तक जो है कोई पैसा नहीं मिला। कई बार वजह उनके खाते कभी तो खाते बता देते हैं, कभी कुछ बता देते हैं, लेकिन वहाँ कई बार ठीक भी करवा लिए, लेकिन अभी तक कोई पैसा उनका नहीं आया।
वजह क्या रही है उसकी?
उज्ज्वला योजना के चलते पंचायत सदस्य का कहना है कि गांव के हर घर में गैस सिलेंडर पहुंचाया जा चुका है।
उज्ज्वला योजना के अंतर्गत आपको गैस सिलेंडर या कनेक्शन मिला है?
नहीं नहीं मिला।
नहीं मिला? तो आपने इस चीज़ की जानकारी ली प्रधान जी से जाकर?
प्रधान जी कह रहे हैं कि हम ना करने के हैं वो करने के हैं सेक्रेटरी करेंगे इस काम का।
तो आपने बोला वोट दिए हमने आपको, आपको अपना प्रतिनिधि चुना है।
वोट तो हर साल दे सभी देते हैं कोई कुछ नहीं करता।
अब नहीं तो कह रही हूँ बेटा।
ना कई साल हो गए हमारे गैस वो को गैस का कनेक्शन बिना हमारे ना मीटर लग रहा उसका कई कई दिन गए वहाँ जगह और वहाँ लग जाएगा लग जाएगा अब तक लग रहा कई साल हो गए।
और सुनो हमें तो मिलो ही ना। हमें तो जिस चीज़ की।
किसानों को खाद मुहैया कराया जा रहा है और सरकार की हर अवगत योजना के बारे किसानों को बताया भी जा रहा है। आवास योजना पर कुछ ना बोलते हुए पंचायत सदस्य ने ग्राम उद्योग योजना के नाम पर गांव वासियों को सहायता पहुंचाने की बात कही है।
ग्राम प्रधान और उनसे जुड़े लोगों के दावों की पड़ताल करने के लिए जब हमारे पत्रकार गांव के लोगों से मिले तो कुछ सच्ची कुछ झूठी तस्वीरें सामने आईं।
मकान नहीं बन रहे। हर अधिकारी आके कह देता बन जाएंगे, लेकिन कोई दोबारा आता ही नहीं बनवाने के लिए।
आप उनसे बोलते हैं अधिकारियों से, प्रधानमंत्री जी ने एक आवासीय योजना चलाई हुई है जिसका बहुत जोर शोर से प्रचार हो रहा है, उसके बारे में बताते हैं?
हाँ जी। हाँ कहते चलाई हुई है, जब ऊपर से आएंगे आदेश जब बनेगा, इतना नहीं बनेगा।
मना करता नो यहाँ योजना नहीं है यहाँ गरीब ही नहीं है। हैं घर हाँ और देखो हमारा घर में रात को यहाँ रहा हूँ सारा टपक रहा।
यहाँ गरीब नहीं है, ये आपका मकान है, यहाँ पर इस हालत में रहते हैं आप।
हाँ हाँ।
यहाँ पर प्रधानमंत्री आवास योजना का आपको लाभ नहीं मिला, क्यों, किस वजह से?
इसी हालत में रहते हैं जी। इसी तो बता। प्रधान ने पता नहीं खूब कही नो अभी तुम्हारा नंबर आएगा जब बनवा देंगे तुम्हारा नंबर।
जमीनी हकीकत जो है उस चीज को आप देख रहे हैं। अधिकारियों की भी बात की जा रही है, यहाँ पर अधिकारी नहीं सुनते हैं, अधिकारी पेपर्स तक नहीं लेते हैं, जैसा कि यहाँ के गांव वासियों ने बताया है।
दो बूंद पड़ते घर में कैसे हो पड़े तमन सड़क के पानी तमन बाहर को आ जावे। भैया खसम भी आप आ जाए हम भी आप आ जाए। अब कैसे करूँ खाने का मन कभी ना रही हम तो कैसे भी। अभी गाँव माता पाल रखे इसके ही दुआ से मैंने कहा हमारा भी कुछ भला हो जाएगा। भैया हम तो बहुत परेशान है बहुत कंगाल है। हमारा तो रोटी भी मसन्ना।
बारिश आने पर छप्पर चू जाती है,
हाँ चू जाता सब एक बूंद एक खाट को भी जगह ना है। हम तो औरों के घर में जाके बैठ जाए जब बूंद पड़े। तो भैया कैसा करूँ?
तो आपने सहायता मांगी ग्राम प्रधान से या किसी से सहायता मांगी?
आ भैया प्रधान कौन करवा रहा?
क्यों
प्रधान से हमने हज़ार रुपये कह ली नु कह रहे गाँव में तो कुछ भी ना हो सकता।
लोग वैसे तो गांव प्रधान से पेंशन ना मिलने पर और आवास योजना का मुआवजा ना मिलने पर नाराज नजर आए, पर कुछ मुद्दे ऐसे भी थे जिन्हें लोगों ने यूं ही झुटला दिया। इन सभी योजनाओं पर जब लोगों से बातचीत की गई तो पता चला कि ग्राम पंचायत द्वारा राशन तो समय पर मुहैया कराया जा रहा है, पर पिछले कुछ वर्षों से लोगों की जो पेंशन आती थी वह रुक गई है। वजह जानना चाहा तो उसकी असलियत किसी को भी नहीं मालूम।
अभी पेंशन लो कहाँ पेंशन बने हमें तो पता है ना भैया कैसी पेंशन बन रही है। आज तेरह चौदह साल हो गए गुजरे इनको भी।
कोई पेंशन नहीं बनी है आपकी?
कोई मतलब ही ना।
और मेरे कितने पैसे लग गए पर मुझे पेंशन नहीं बंधवाई।
पैसे कहाँ लग गए?
वहाँ उसमें सेक्रेटरी ने ये कागज़ पागज बनवाने में।
स्वच्छ भारत योजना के तहत शौचालय बनाने का दावा सभी गांव वासियों ने किया, लेकिन गांव में मॉनसून में जल भराव की समस्या आज भी वैसी की वैसी ही है। गांव के गरीब और पिछड़े तबके की शिकायत है कि पूरे गांव की सड़कें तो बन गई हैं, लेकिन उनका मोहल्ला ऐसा है जिसकी सड़कें और नालियां आज भी बदहाल हैं। उज्ज्वला योजना की बात पूछी गई तो लोगों ने अपने गीले चूल्हे दिखाकर अपनी समस्या हमारे सामने रखी, लेकिन इस सब में हमारे पत्रकार ने एक बहुत ही अजीब बात देखी, जहां एक घर के दो सदस्यों की बात आपस में ही कटती पाई गई।
माँ ने कहा कि गैस सिलेंडर नहीं है तो पीछे से बेटी बोल पड़ी, है तो सही। ऐसे उल्लेख इस योजना की सफलता को सवालों के घेरे में तो डालते हैं, लेकिन वहीं लोगों की सच्ची झूठी प्रधान के प्रति लोगों की नाराजगी को स्पष्ट करती है। जहां तक बात करें आवास योजना की, तो वह गांव में सबसे ज़्यादा बदहाल पाई गई, क्योंकि किसी भी गांववासी को आज तक योजना का फायदा नहीं पहुंच पाया है।
जैसे कि केंद्र सरकार द्वारा, प्रदेश सरकार द्वारा जितनी भी योजनाएं पारित होती हैं गरीबों के लिए, किसान के लिए, असहाय लोगों के लिए, उसका यहाँ पर सीधे सीधे देखा जा रहा है कि कोई भी लाभ नहीं मिल पा रहा। किसी गरीब की छत चू रही है तो किसी गरीब के घर में पानी भर रहा है। बारिश का मौसम शुरू हो चुका है और बारिश में कितनी लोगों को परेशानियां होने वाली हैं, ये जो आपने अभी सब कुछ देखा है इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं। गरीब आदमी की सुनवाई जो कि नहीं होती है और ग्राउंड रिपोर्ट जो कि हकीकत होती है वो दिखाने दिखाई है मैंने आप सभी को अभी। और इस ग्राउंड रिपोर्ट की हकीकत मैं चाहूँगा कि ऊपर तक जाए ये, जिससे कि इन गरीब लोगों को कुछ ना कुछ राहत मिल सके, इनकी सहायता की जाए।
धन्यवाद। ऐसी और रिपोर्ट्स के लिए बने रहिए हापुड़ हलचल के साथ।